नमस्कार, आप देख रहे हैं National Dastak और मैं हूं SHAMBHU KUMAR SINGH। अ, SOCIAL MEDIA जो सवाल उठा रहा था, अब वो राजनीतिक दल भी सवाल उठाने लगे हैं। आज CONGRESS ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मोदी जी का पूरा क्रियाकलाप बताया है कि जब पुलवामा पर अटैक हुआ था तो हमारे देश के प्रधानमंत्री उर्फ चौकीदार क्या कर रहे थे। एक एक मिनट का हिसाब, एक एक मिनट की खबर बताई है, अ, जिसको लेकर भक्त लोग मुझे चार पांच दिनों से सोने नहीं दे रहे थे। रात के चार चार बजे फोन कर रहे थे, क्योंकि यही सब सवाल SOCIAL MEDIA उठा रहा था और हम लोग उठा रहे थे। शुक्र है इस देश के उन लोगों का, S C S T O B C minority का, जो बहकावे में नहीं आए हैं और पिछले सात दिनों में इनकी तमाम कोशिशों के बाद भी बहुजन समाज के लोग, अ, हम-, हमलावर नहीं हुए हैं। और रिपोर्ट ऐसी आ रही है कि कश्मीरी छात्रों को परेशान करने के अलावा कहीं भी हिंदू मुस्लिम कराने की जो कोशिश हो रही थी, अ, मेरे कलीग हैं, मेरे साथ काम करते हैं, उन्होंने बताया कि पिछले चार दिनों से मस्जिद के सामने कुछ लोग आते हैं, कैंडल मार्च करते हैं और मुसलमानों को आपत्तिजनक भाषा में शब्द में इस्तेमाल करते हैं, और ये दिल्ली में बात हो रही थी। अ, सबसे जो खतरनाक खबर आई है कि जयपुर जेल में, ये देखिए मेरे पास इंडियन एक्सप्रेस की खबर है, और convict from Pakistan killed in Jaipur central jail brawl. सोचिए हमारे देश के लोग कैसे हैं। एक दूसरी खबर है, Jadhav case India calls for civilian court trial. हमारे देश के एक जांबाज, अ, जाधव जी, अ, पाकिस्तान की कस्टडी में है, उसके लिए इंटरनेशनल फोरम पर ट्रायल चल रहा है और पाकिस्तान के कैदी को इसी वजह से जेल में मार दिया गया है। तो कहीं ना कहीं मामला थोड़ा खराब होता दिख रहा है। अ, लेकिन उससे जो सबसे अहम सवाल है कि लोग ने जिस तरह से एकजुटता दिखाई है देश के प्रति, जवानों के प्रति, और मैं बार-बार सवाल उठा रहा हूं कि क्या सेना के जवानों के साथ भेदभाव हो रहा है, अ, कंपनसेशन देने में भी भेदभाव हो रहा है, अ, जिस तरह से S C S T O B C के जवानों के साथ भेदभाव हो रहा है। अ, यूपी से एक मैं रिपोर्ट दिखाऊंगा, मेरे पास वीडियो है, और गुंजन यादव हैं, सपा की महिला नेता हैं, उन्होंने लगातार चार पाँच घंटे दस घंटे से ज़्यादा एक शहीद के परिवार के घर पर उन्होंने, अ, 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 लगातार बातचीत की और उनका कहना था कि किसी भी तरह से, अ, मुख्यमंत्री को बुलाया जाए। उसके बाद तमाम समझौते के बाद पच्चीस लाख रुपए देकर निपटारा हो रहा था। तो इस तरह के भेदभाव की बातें आ रही है, लेकिन इस सरकार को संवेदनशीलता से सोचना चाहिए और कम से कम शहीदों के परिवार को पाँच करोड़ से ज़्यादा का कंपनसेशन और तमाम सुविधाएं मिलनी चाहिए, जिस पर बात होनी चाहिए। और अगर हमारे देश की जनता इस समय सरकार से ये बात करवा पाए तो उनका जो पेंशन है वो शुरू हो सकता है, उनके बच्चों के लिए स्कूल शुरू हो सकता है, बेहतर सुविधाएं मिल सकती हैं, उनको पाँच से दस करोड़ रुपए कंपनसेशन मिलना चाहिए। मैं तो कहूँगा शहीद होने वाले को सौ करोड़ रुपए का कंपनसेशन मिलना चाहिए, क्योंकि वो राष्ट्र के लिए ही नुकसान है, उनके परिवार के लिए नुकसान है, अपने बच्चों के लिए नुकसान है। और सबसे बड़ी बात है कि हमारा एक एक सिपाही, एक एक जवान, एक एक फौजी राष्ट्र के लिए नुकसान है। तो राष्ट्र की सेवा करते हुए वो शहीद होते हैं, इसलिए उनको जितना हो सके हमें मदद करनी चाहिए।
दूसरी बड़ी बात कि जिस तरह से लोगों ने सवाल उठाना शुरू कर दिया है वो एक अहम मुद्दा है और मोदी जी की अब खबर लोग लेने लगे हैं। पॉलिटिकल पार्टी CONGRESS ने आज सिलसिलेवार तरीके से सारे सवाल पूछे कि आप क्या कर रहे थे। मोदी जी समझिए कि कोरिया जाकर, दक्षिण कोरिया जाकर जो है वो अवार्ड ले रहे हैं, वो अच्छी बात है, लोगों से मिल रहे हैं, जिस तरह से दिख रहा है, जिस तरह से SOCIAL MEDIA पर वीडियो वायरल हो रहे हैं, जिस तरह से YOGI जी एक, एक शहीद के शहीद का जो जो अंत्येष्टि है, जो उनको शहादत को सलाम करने के लिए एक, एक जो सभा हो रही है उसमें जिस तरह से हंस रहे हैं, एक, एक जो उनके केंद्रीय मंत्री हैं उनको जिस तरह से जूते खुलवाए गए हैं, और साक्षी महाराज की जिस तरह से तस्वीरें आई है और मोदी जी की जिस तरह से तस्वीरें आई हैं उसको लेकर लोग सवाल उठाने लगे हैं। और अब ये पॉलिटिकल मामला भी बना है और लोग सवाल पूछ रहे हैं, वो फेलियर के बारे में भी सवाल पूछ रहे हैं, वो घटना के बारे में भी सवाल पूछ रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि S C S T O B C minority के लोगों ने जिस तरह से एकजुटता दिखाई है और जिस तरह से इसको हिंदू मुस्लिम बनाने की कोशिश की गई थी, उसे जिस तरह से लोगों ने बैकड्रॉप किया है, ड्रॉप आउट किया है, तो ये एक अच्छी बात है। रही बात पाकिस्तान के साथ युद्ध की, तो मुझे नहीं लगता कि ये सरकार उस पर कोई तैयारी कर रही, क्योंकि मोदी जी लगातार रैलियां कर रहे हैं, चुनावी दौरे में हैं, गठबंधन कर रहे हैं, तो वो 2019 की तैयारी में लगे हैं। मुझे नहीं लगता है कि वो कोई पक्की तैयारी कर रहे हैं। दूसरी बड़ी बात, कूटनीतिक रूप से बहुत फेलियर खबरें आ रही हैं कि जिस तरह से साफ साफ ट्रंप ने कहा है कि जब तक रिपोर्ट नहीं आएगी तब तक हम नहीं मिलेंगे। रूस के तरफ से कोई अच्छी प्रतिक्रिया नहीं है। चीन हम सब जानते हैं पाकिस्तान के साथ बना हुआ है, हमारे जो जो नाइबर कंट्री है, पड़ोसी देश है, उनसे हमारे संबंध अच्छे नहीं हैं। तो ये सारे फैक्ट जो हैं वो हमें देखना पड़ेगा और तब जाकर हम हम इस सरकार का मूल्यांकन करेंगे। एक बार मैं फिर कह रहा हूँ कि चुनाव का समय है और आपको लगातार नजर रखना पड़ेगा। और S C S T O B C minority के लिए हम लगातार बात कर रहे हैं। सवर्ण आरक्षण लागू किया गया है दस परसेंट। उसके बाद देखिए कि गुर्जर समुदाय का शुक्रिया जिन्होंने हमला के बाद तुरंत अपना आंदोलन खत्म कर लिया। उसके बाद उनकी उनकी सहानुभूति, उनको उनका उनका हक मिलना चाहिए। उसके बाद जो थर्टीन पॉइंट रोस्टर है उसको जिस तरह से मामले को दबा दिया गया है, दब गया है मामला, देश भर के बहुजन समाज के लोग फिर से एकजुट हो रहे हैं क्योंकि वो उनका रोजी रोटी का मामला है। और जिस तरह से भर्तियां शुरू हो गई और उससे भी बड़ी खबर आ रही है कि रेलवे में भी लगभग आरक्षण खत्म करने की बात हो रही है और थर्टीन पॉइंट रोस्टर को इंप्लीमेंट किया गया है। पुख्ता जानकारी मैं लेने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन लगातार जिस तरह से खबरें आ रही है, आज मुझे SC ST के जो रेलवे कर्मचारी के एसोसिएशन के जो अध्यक्ष हैं उनसे मेरी मुलाकात होने वाली है, उनसे पूरी जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश कर रहा हूं। तो एक बार फिर से रोजी रोटी के मुद्दे पर आना पड़ेगा और लेकिन जवानों के बारे में आपको समझना पड़ेगा। मैं कोशिश कर रहा हूं कि यूपी में सबसे ज़्यादा ग्यारह बहुजन समाज के लोग मारे गए हैं, जो तेरह शहीद हुए हैं। मेरे पास कुछ डिटेल्स है जो मैं चाहता हूं कि आपको बताऊं, पूरा देश उसके बारे में जानना चाह रहा है। और जो हमारे शहीद हुए हैं उनके बारे में जो मेरे पास जानकारी आई है, मैं चाहता हूं कि वो आपसे शेयर करूं कि किस तरह से जो है वो शहीद जो हमारे जवान के लोग हुए हैं उनके बारे में डिटेल्स ऑफ मार्टियर मेरे पास कुछ आई है। एक्यूरेसी की मैं गारंटी नहीं ले रहा हूं, लेकिन फिर भी उसके बाद ये देखिए, कहाँ के लोग हैं। विलेज पहला नाम है राठौर नितिन शिवाजी, आइडेंटिफाइड हैं और ये महाराष्ट्र के हैं और ये बलडाना के हैं। दूसरा है संजय राजपूत, ये ये साहब जो हैं वो ये जो हमारे शहीद हैं ये महाराष्ट्र के हैं। दो लोग महाराष्ट्र के जो शहीद हुए हैं। उत्तराखंड के शहीद हुए हैं श्रीमती ये इनका नाम है वीरेंद्र सिंह। उसके बाद उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा बारह लोग शहीद हुए हैं, उत्तराखंड में दो लोग शहीद हुए हैं। उत्तराखंड के दूसरे मोहन लाल जी हैं जो जो, जो, जो शहीद हुए हैं। ये बैंक बैंकॉट पोस्ट ये उत्तर काशी के थे और ये आइडेंटिफाइड हो गए। तो महाराष्ट्र के दो, उत्तराखंड के दो और उत्तर प्रदेश के सबसे ज़्यादा बारह लोग शहीद हुए हैं, जिसमें ग्यारह आइडेंटिफाइड है, एक अनआइडेंटिफाइड है। अवधेश कुमार यादव, पंकज कुमार त्रिपाठी, अमित कुमार, विजय कुमार मौर्य, राम वकील, प्रदीप कुमार, रमेश यादव, कौशल कुमार रावत ये शहीद हुए हैं। प्रदीप सिंह, श्याम बाबू, अजीत कुमार आज़ाद, महेश कुमार। बिहार से दो शहीद हुए हैं, रतन कुमार ठाकुर हैं और संजय सिन्हा हैं, संजय कुमार सिन्हा जो शहीद हुए हैं। पंजाब से चार जवान हमारे शहीद हुए हैं, कुलविंदर सिंह, जयमाल सिंह, सुख सुख सुखिंदर सिंह, अत्री से मनिंदर सिंह अत्री। तमिलनाडु से दो जवान हमारे शहीद हुए थे जिनके लिस्ट हमारे पास है, शिव शिव हंद्रन और सुब्रमण्यम जी। असम से एक जवान शहीद हुए हैं हमारे और उनका नाम है मानेश्वर बसु मात्री। असम से एक जवान हमारे शहीद हुए थे। JAMMU KASHMIR से नसीर अहमद साहब शहीद हुए थे और उसके बाद झारखंड से विजय सोरेंग शहीद हुए थे। केरला से एक हमारे जवान शहीद हुए थे, शहीद हुए हैं बासानाथ बीबी। कर्नाटका से हमारे एक जवान शहीद हुए हैं और गुरु एच। उसके बाद उड़ीसा से हमारे दो जवान शहीद हुए हैं, एक आइडेंटिफाइड है, एक अनआइडेंटिफाइड है, मनोज कुमार बेहरा और पीके साहू, ये दो उड़ीसा से शहीद हुए थे। राजस्थान से पांच शहीद हुए हैं, हेमराज मीना, नारायण गुर्जर, रोहितास लांबा, जीत राम, भागीरथी सिंह। उसके बाद मध्य प्रदेश से एक शहीद हुए हैं, अश्विनी कुमार कोच्चि। और उसके बाद वेस्ट बंगाल से दो शहीद हुए हैं, सुदीप विश्वास और बाबू संतरा। तो तिलक राज हिमाचल प्रदेश से शहीद हुए हैं।
तो स्टेट वाइज समरी की बात करें तो महाराष्ट्र से दो, उत्तराखंड से दो, उत्तर प्रदेश से ग्यारह, बिहार से दो, पंजाब से चार, तमिलनाडु से दो, असम से एक, जम्मू एंड कश्मीर से एक, झारखंड से एक, केरला से एक, कर्नाटका से एक, उड़ीसा से एक, राजस्थान से चार, मध्य प्रदेश से एक, वेस्ट बंगाल से एक, हिमाचल प्रदेश से एक। बड़ी थर्टी फोर जो थर्टी सिक्स बड़ी जो है वो आइडेंटिफाइड है, चार बड़ी आइडेंटिफाइड नहीं हुई थी। तो ये जवानों की हम आपको जो शहीद हुए हैं हमारे जवान, उनकी मैं लिस्ट बता रहा था और बहुत ही खतरनाक है। सरकार की जिम्मेदारी है कि इनको इनको तमाम वो सुविधाएं दी जाए, सहूलियतें दी जाए। और इस पर अब आगे का रोड मैप, उसके बाद भी लगातार जिस तरह से हमले हो रहे हैं और प्रधानमंत्री पर सवाल उठ रहा है कि किस तरह से वो चुनावी रैलियों में है, कैंपेन कर रहे हैं, क्या कोई क्या कोई मुकम्मल स्ट्रैटेजी प्लान बन रहा है, तो ऐसा नहीं हो रहा है। एक मुझे कल मेरे एक साथी हैं, बड़े अधिकारी हैं, उन्होंने बताया कि शंभू जी जिस तरह से करगिल हुआ था और उसके बाद BJP की वापसी हुई थी, करगिल के बाद ही वाजपेयी जी दूसरी बार सत्ता में आए थे और उन्होंने टर्नओवर पूरा किया था और कहीं ना कहीं इसी तरह के इमोशनल माहौल बनाए जा रहे हैं और पूरा देश दुखी है, पूरा देश उदास है। लेकिन शुक्रिया आप सब लोगों का जिन्होंने आ, आ, किसी भी तरह के जो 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 आतंकवादी चाहते हैं, जो इस देश के कुछ राजनीतिक दल चाहते हैं, कुछ संगठन चाहते हैं कि हमारे बीच जो भाईचारा है, S C S T O B C minority हो या मुसलमानों के बीच हो, हिंदू मुस्लिम कन्फ्लिक्ट किया जाए और उसके बाद जब वो वोट ले लेते हैं तो फिर वो जाति के आधार पर दलितों को, पिछड़ों को, मुसलमानों को मारते हैं। तो ये सारे मुद्दे एक बार फिर से जिंदा होंगे और इस देश जवानों के साथ है और शहीद के परिवारों के साथ है। सरकार उनको क्या मुहैया करा रही है ये बड़ा देखना लाजमी होगा। और क्या उनको पाँच करोड़ दस करोड़ का कंपनसेशन मिल रहा है, उनको नौकरी मिल रही है, पेट्रोल पंप मिल रहा है, पेंशन एक बड़ा मुद्दा है, वो शुरू करना चाहिए। और ये सारे सवाल मीडिया से गायब है। लेकिन जिस तरह से आज CONGRESS ने सवाल पूछा कि मोदी जी बताएं कि वो पिछले सात दिनों से क्या कर रहे हैं, कितनी चुनावी रैलियां की हैं, कितने लोगों से मिले हैं, कहाँ कहाँ जा रहे हैं, वो पीस पीस अवार्ड लेने जा रहे हैं, तो <coughs> पीएम पर सवाल लोगों ने उठाना शुरू कर दिया है। और इससे साफ है कि National Dastak की जो कोशिश थी कि आपसी भाईचारा बना रहे और सरकार से रिस्पॉन्सिबल आदमी से, जिम्मेदार लोगों से सवाल पूछा जाए, तो मीडिया ने जिस तरह से लगातार उन्माद फैलाने की कोशिश की है, अभी भी वो उनका उन्माद जारी है। लोगों ने जिस तरह से काबू रखा है, S C S T O B C minority के लोगों का मैं खासकर धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने जितना काबू रखा है, पेशेंस रखा है, वो सराहनीय है। पाकिस्तान के साथ क्या रुख अपनाती है सरकार, वो तो नज़र पर, उस पर नज़र बनाए रखिए। और मोदी जी के कामों को लेकर अब पॉलिटिकल पार्टी आज हमला, पॉलिटिकल पार्टी हमलावर हो रही है, वो एक अच्छा संकेत है। आप अगर सत्ता में हैं तो आपसे सवाल पूछे जाएंगे। शुक्र मनाइए SOCIAL MEDIA का। मीडिया और अखबार ने तो क्लीन चिट दे दी थी और मोदी के जो वेव था, जो शहीदों का जो वेव, शहीदों के प्रति जो लोगों में सिंपैथी है, जो प्यार है, सम्मान है, आदर है और उनके लिए दर्द है, उसको जिस तरह से वोट में तब्दील करने की कोशिश हो रही थी, उसको भी धक्का लगा है और BJP को बिल्कुल इसका माइलेज नहीं मिलता आ रहा है। मुझसे लगातार लोग सवाल पूछ रहे थे कि क्या होगा, इसका पॉलिटिकल माइलेज मिलेगा, लेकिन मैंने पिछले सात दिनों में चार से पांच राज्यों का दौरा किया, आम लोगों के बीच गया, गांव ग्राम में गया, लोगों से बात की, रिपोर्ट्स भी दिखाई है मैंने। तो लगभग लोगों ने साफ साफ कहा है कि हम अभी इस पर सरकार से सवाल पूछना शुरू करेंगे। हम शहीदों के साथ हैं, हम आतंकवादियों के खिलाफ हैं, लेकिन हम आपसी भाईचारा नहीं खत्म करेंगे। तो हो सकता है कि नोटबंदी, जीएसटी, तमाम मुद्दों की तरह ये जो ट्रंप खेला जा रहा था, इमोशनल ट्रंप कार्ड खेला जा रहा था, वो भी बीएसपी, BJP को चूक जाए। और फिलहाल लोग अब सवाल पूछना शुरू कर दिए हैं कि क्या है प्लान आपके पास आतंकवाद रोकने का। आपने नोटबंदी के बहाने कहा था आतंकवाद खत्म हो जाएगा, लेकिन सबसे ज़्यादा पिछले पाँच साल में जवान शहीद हुए हैं। और जिस तरह से BJP एक्सपोज हुई है, खासकर इसको जिस तरह से उसने पॉलिटिकल एजेंडा बनाया था, जिस तरह से उसने चुनावी फायदा उठाया था, चाहे वो सीमा पार जाकर उन्होंने जो हमला किया था और आतंकवादियों को मारने का उन्होंने जो जो क्रेडिट लिया था उसको लेकर। लेकिन अब लोग पूछ रहे हैं कि जब आपने तमाम सफलताओं का आप क्रेडिट लेते हैं तो विफलताओं का क्रेडिट क्या कौन लेगा। तो इसलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि मोदी सरकार से सवाल पूछा जाने लगा है, पॉलिटिकल पार्टियां सवाल पूछने लगी हैं। और एक जो बड़ी पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी कोशिश की गई थी शहादत के नाम पर, वो फ्लॉप हो रही है, तो वो एक अच्छे संकेत है। और मैं इसलिए बार बार कह रहा हूं कि बहुजन समाज के लोग काफ़ी जागरूक हुए हैं, समझदार हुए हैं, पूरा देश शहीदों के साथ है। सरकार की तरफ देख रही है कि वो इनकी किस तरह से मदद करते हैं, आतंकवाद के खिलाफ सरकार की क्या नीति होती है। और प्रधानमंत्री से अब सवाल पूछे जाने लगा है कि आपने कम से कम पिछले सात दिनों में क्या क्या किया है वही बता दीजिए। और SOCIAL MEDIA ने ये मुहिम शुरू की थी, उसके बाद अखबार और टेलीविज़न फुट बैकफुट पर हैं। तो सर्जिकल स्ट्राइक का जो चुनाव में भुनाने की कोशिश हुई थी, उसी तरह से शहीदों को भुनाने की जो कोशिश हो रही है, उसको कम से कम लोगों ने इनकार कर दिया। और खासकर SC, ST, OBC और MINORITY के लोगों ने तो जमकर इनकार किया है और उन्होंने आपसी भाईचारा बना रखा है। ये देश के लिए अच्छा है और दुश्मनों को भी मैसेज जाएगा कि अब भारत के लोग एकजुट हैं, एक साथ हैं और वो आपस में तो लड़ने वाले नहीं हैं। रही बात आतंकवाद की, पाकिस्तान की, तो समय आने पर अगर सरकार की मंशा ठीक रही तो अगर आप देश में मजबूत रहेंगे तो विदेशी भी आपको नहीं उठाएगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि मोदी जी का जो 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 फॉरेन पॉलिसी है उस पर सवाल उठ रहे हैं कि इस मामले पर कोई भी देश अब तक भारत के साथ मजबूती से साथ देने, हामी भरने, हामी नहीं भर रहा है और पाकिस्तान को बैकफुट पर जो करना चाह रहे थे वो भी नहीं हो पा रहा है। तो ये सवाल आगे भी हम आप पर लगातार आपको अपडेट देते रहेंगे। शुक्रिया आप सबका।
SHAMBHU Kumar Singh, National Dastak, Delhi.
National Dastak को देखने वालों से अपील है कि वह नेशनल दस्तक के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें।